असलामू अलेकुम वेलकम माई यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं हासबली टीवी मैं आज आपके लिए लेका रहा हूँ वाट्साप की छे कमाल की सेटिंग अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल एकन के बटन को दबा दें अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ नमबर सिक्स पर हमने जिस सेटिंग को जो आदी है वो बहुत ही कमाल की सेटिंग है अगर आप अपने मुबायल में किसी दोस्त या फ्रेंड का नमबर सेव करना चाहते हैं बगार टैप किये या बैक बगार बोले ये बहुत ही असान तरीका है आप क्यू आर की मदद से अपने दोस्त का नमबर सेव कर सकते हैं आपको सिरफ एक पासवर्ड स्कैन करना है या आप या अपने दोस्त को इसी तरह अपना नमबर सेव करा सकते हैं आप अपने वर्टसाफ ओपन कर लें ओपन करने के बाद आपको उपर कोड़े में 3. नजर आ रही होगी आप इन पर क्लिक कर दें क्लिक करने के बाद आप सैटिंग पर क्लिक कर दें क्लिक करने के बाद आपको यहां पर नजर आ रहा होगा QR कोड का साइन आप इस पर क्लि करने के बाद उपर आपको नजर आ रहा होगा लिखा हूए QR कोड अगर आप माई कोड पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप अपना कोड स्काइन अपने दोस्त को करा सकते हैं अगर आप किसी का कोड स्काइन करना जाते हैं तो आप इस वाले अप्शन पर क्लिक कर दें यहां पर आप अपने दोस्त का कोड़ स्कैन कर सकते हैं, इसके मदद से आपके मुबायल में आपके दोस्त का नंबर खुद बाखुद सेव हो जाएगा, आप अपने दोस्त का नंबर सेव कर सकते हैं, ये है हमारी नंबर सिक्स सैटिंग, नंबर फाइफ पर जिस सैटिंग को जग रहाएगा और नाहीं आपको टंग करेगा ये है आरकाईट सेटिंग ये etcetera . 82 आप को आ अबी नीडू सेटिंग की है अगर आपको कोई दोस्त आपको टंग करता है, मेसेज करता रहता है लैंगिन आप को से ब्लॉक करना चाहते हैं उसे ही पता चले और उसके मेस्ट आपके पास डिलिवर भी हो लेकिन आपको वो तंग ना करें बार बार आपकी मुबैल की तूर ना बजें इसलिए आप अपनी वर्षाप ओपन करने के बाद आप जिस दोस्त को आरकाइड करना चाहते हैं उस पर लोंग प्रेस करें लोंग आप इस पर क्लिक करें यह देखें वो तीनों नंबर आरकाइड हो जुके हैं आप इनकी जो भी मेस्ट मेरे पास आएगा वो मुबैल में टूर नहीं बजेगी और ना ही मुझे तंग करेंगे अगर आप आरकाइड वापसी करना चाहते हैं तो इन पर लोंग प्रेस करें और आरकाइड की आप्शन पर दुबारा क्लिक कर दें यह देखें तुमाम नंबर दुबारा वापसी आ जुके हैं यह थी हमारी नंबर फाइफ सैटिंग अब हम चलते हैं नंबर फॉर सैटिंग की तरफ यह बहुत ही अमेजिन सैटिंग है यह सैटिंग बहुत ही कमाल की setting है अगर आप अपनी chat किसी के साथ share करते हैं या किसी को आप chat अपनी बेज़ते हैं कि आप time लगा सकते हैं कि मख्सूस time के बाद वो खुद बाखुद delete हो जाएगी यह बहुत ही कमाल का तरीका है यह WhatsApp ने अभी new ही नकाला हुआ है आप अपनी WhatsApp open करें open करने के बाद आपको उपर कोने में 3 डान नजर आ रहे होगे आप इन पर क्लिक कर दें क्लिक करने के बाद आप setting में आ जाएं setting में आने के बाद यहां पर आपको यहां तो privacy का option अकाउंट में मिलेगा मेरे मुबाइल में privacy का option बाहर नजर आ रहा है आप privacy के option पर click कर दें click करने के बाद आप थोड़ा सा नीची आ जाएं नीची आने के बाद यहां पर आपको लिखा हुआ नगर आ रहा होगा default message time आप इस पर click कर दें click करने के बाद यह देखें यहां पर वो off है आप इसको 24 गेंटो के लिए भी कर सकते हैं 7 दिन के लिए भी कर सकते हैं और 90 दिन के लिए कर सकते हैं अगर आप 7 दिन के लिए करेंगे तो 7 दिन के बाद खुद बाद आपकी chat ब्लीड हो जाएगी अगर आप 24 गेंटो के लिए करेंगे तो 24 स्केंटों के बाद आपकी चैट ब्लीट हो जाएगी मैं यहाँ पर आपको 7 दिन पर कर देता हूँ यह देखे मैं 7 दिन पर कर दिया और बैक आ जाते हैं यह थी हमारी नमबर 4 सैटिंग यह बहुत ही कमाल की सैटिंग थी अब हम चलते हैं नमबर 3 सैटिंग की तरफ यह बहुत ही कमाल की सैटिंग है इसमें हम अगर किसी को वाइस सेंड कर रहे हैं हम उसको अगर हम से कोई गल्दी हो चुकी है या हम उसको दुबारा टिलीट करना चाहते हैं ने रहे हमारे दोस्त के पस ना पहुंच पाए यह आप उसको प्रहले सुनना चाहते हैं और फिर आपने दोस्त को सेंड करना चाहते हैं यह भी बहुत कमाल की सैटिंग है आप अपने मु Points उपन कर लें उपन करने के बाद आपने किसी को वाइस सेंड करनी है और आप इसको तुबारा ब्रेक खोल भी सकते हैं यह देखें तुबारा रिकाल होने लग पड़ी है अगर आप इसको बीच से डिलीट करना चाते हैं अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो आप यहां से डिलीट भी कर सकते हैं और यहां से आप सेंड भी कर सकते हैं यह थी ह हमारी number three setting मुझे अमीद है कि आपको बहुत पसंद आई होगी अब हम चलते हैं number two setting की तरफ number two जो setting है ये बहुत ही कमाल की setting है अगर आप को कोई भी दोस्त आपका किसी ग्रूप में जवाइन करता है यह आपको तंग करते हैं दोस्त तो अब आपके दोस्त आपको तंग नहीं करता हैंगे कि आपके मर्जी के बगएर कोई आपको किसी ग्रूप में जवाइन नहीं कर सकता इससे पहले ये बहुत ही सर्दर्द काम था अब ये वर्टसअप ने यू सैटिंग निकाली है कि अगर आपके अजासत के बगार कोई आपको किसी गुरूप में जवाइन नहीं कर सकता आप अपनी वार्साप ओपन कर लेए ओपन करने के बाद आपको उपर कॉमने में थ्री डाट नजर आ रहे होंगे आप इन पर क्लिक कर दें क्लिक करने के बाद आप सैटिंग में क्लिक कर दे सैटिंग पर जब आएंगे तो आप प्राइबेसी पर क्लिक कर दे क्लिक करने के बाद आप थोड़ा से नीची आजाएं नीची आने के पाद आपको गुरूप का अप्शन नजर आ रहा होगा आप ग्रूब के option पर click कर दें click करने के बाद आप के सामने कुछ इस तरह का interface आ जाएगा यहाँ पर आपको number 3 पर एक लिखाओं नज़रा रहा होगा my contact accept आप इस पर click करने के बाद आप number select कर लें जो दोस्त आपको किसी group में select ना कर सके मैं इन सब को सेलेक्ट कर लेता हूँ अब मैंने सेलेक्ट कर लिया सेलेक्ट करने के बाद ओके कर दे ओके करने के बाद ये देखे मैंने ओके कर दिया ओके करने के बाद अब ये दोस्त मुझे किसी भी ग्रूप में जवाइन मेरी मरज़ी के बगार नहीं कर सकते ये थी नमबर दू सैटिंग अब हम चलते हैं नमबर वन सैटिंग की तरफ ये बहुत ही कमाल की सैटिंग है जैसे नमबर वन है इस तरह सैटिंग भी नमबर वन है बहुत से लोग को ये मसला होता है कि हम अगर आग किसी के पास पिक्स अपनी सेंड करें वो सिरफ only one time open हो और उसके बाद वो खुद बाद खुद ही उसकी गैलरी में भी delete हो जाए और उसके mobile से बिल्कुल delete हो जाए only one time वो जो setting है वो जो पिक्स है open हो और open होने के बाद वो delete हो जाए मैं अभी आपको दखाता हूँ किस तरह आप उसे send कर सकते हैं और उसके बाद आप वर्टसप open कर ले open करने के बाद आपने जो पिक्स जिसको send करनी है वो पिक्स select कर ले मैंने जो पिक्स select बेजनी है मैं उस select कर लेता हूँ स्लेक्ट करने के बाद, ये देखें मैंने ये Pix बेजनी है, मैं ये Pix select कर लेता ह। इसके बाद आपको इसके कौने पर एक option नगर आ रहा होगा, इस पर लिखा हूए 1, आप इस पर कलिक कर दें, जब आप इस पर क्लिक करेंगे यह देखिए वो PIX सेंड हो चुकी है अब मैं आपको उपन करेंगे देखाता हूँ हमने जो PIX सेंड की होई थी वो यह देखिए यहाँ पर show हो रही है PIX तो मैं इसको उपन करता हूँ दोनलोड प्योती हो रही है यह open मैंने कर लिए, open करने के पाद जब मैं इसको back करूँ गा तो यह delete हो जाएगी मेरे पास से भी और मेरी gallery से भी, यह जो देखें मैं पीछे करता हूँ, पीछे करने के बाद यह देखें, आप need लिखा हुआ है, कि यह दोबारा open नहीं हो सकती, कभी भी यह दोबारा open नही हो सकती मुझे अमीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी को वीडियो अच्छी लगी है तो सबस्क्राइब कर दें और साथ ही बेल एकन के बटन को दुबा दें अभी के लिए मुझे दीजिए अजादत अल्लाहफीज